मेरी मा के लिए यह भोली भाली पब्लिक हमें मिनिस्टर बना देती है वैसे हम पड़े लिखे नहीं होते आप लोग तो आईएस एक्जाम पास करके देश की पॉलिसी बनाने वाले आफिसर बने हैं आपके बिना यह देश नहीं चल सकता सर भले ही हम आईएस आफिसर हैं पर आपके सहयों के बगर कुछ नहीं कर सकते करप्शन को कंट्रोल करने के बावजूद अर्वो का कोईला घोटाला हो गया मैं चाहता हूं कि आप इस मामले में सक्त कर रवाई करें सर अच्छी तरह चानविन कीजिए ताकि एक भी घबदार बचके निकल नपाएस कैसे हो शर्मा जी मुझसे क्या काम है शर्मा जी आप इसे तो काम है तुम जैसे गुंडे इस देश की जड़े काटने में लगे हुए हैं तुमने अर्वो के कोईले घोटाले की यार में करोन की डायमंड्स की स्मगलिंग की शर्मा जी डायमंड की स्मगलिंग ना करें तो वो औरतें खुबसूरत कैसे लगेंगी, हम इसलिए ऐसा करते हैं क्यूंकि औरतें डायमेंड्स की दीवान ही होती हैं, आपकी पतनी भी डायमेंड्स पसंद करती होंगी, एक सेट भेज दू, विश्वत, मेरे आदमी को ज़रा फोन दीजिए, राम नाम सत्य है, आप शेर मे कोई दूसरी नेऊज नहीं है, सार, आपकी मिनिस्ट्री में घुटाला हुआ है, उसके बारे में क्या कहना है, राहुल शर्मा की मर्डर की पीषे किस-किस का हाथ है, मैं मानता हूँ की घुटाला हुआ है, लेकिन मेरा इससे कोई تعلuk नहीं है, रावर शर्मा केस की करोड का है ना दीपक आईए यहां एक लाख करोड पता भी है इसमें कितनी जीरो लगते हैं चैनल ने हाथ में माइक थमा दिया तो कुछ भी बोलोगे मेडिया की जिम्मेदारी आपको कब समझोगे एक मिनिट चांत हो जाएए देखिए आज मेरी बेटी विदेश जा रही ह यही इसलिए अगर आप लोगों की इजासत हो तो मैं जरा उससे मिलूँ सब्सक्राइब के हाई कमान का इसके बारे में क्या कहना आई एस ऑफिसर रहुल शर्मा का अभी अभी मडर हुआ है क्या वज़ा है कि मिनिस्टर इसकी चानवीन की बजाए अपनी बेटी को विदे यह दादी अरे के इतना सामान यह सब क्या हो रहा है बेटा जरह देखिए तो आपकी बेटी अपने साथ कितने बैग्स भर के कपड़े ले चा रही है अब इतने सारे बैग्स ले जाओगी तो अब मीडिया वाले बोलेंगे अरे इतना सामन क्यों बेटा डादी प्लीज नो रोक टोगा मैं सेंट्रल मिनिस्टर की बेटी हूं और मेरे बैग्स में टेडी बेर्स के लावा कुछ भी नहीं है साइकलाजी में पीजी करने जा र मुझे यह पपी दो बेस्ट अफलग बिटा लव यू डाद कर दो कर दो कर दो कर दो अलौ। हुल। ह्ै। अकांशा.. इंदिया नइस हाउस वुलकुम। इस अवे जूरी रूम। ओप यू रख रख रूम। अब्रीज। रखनी रूम। अब जुटे अबदेखाज। और रखना भाल्कॉनी और राइट यू रखना रहां रहां मैवि नॉ हेलो मैम यहां एक बॉक्स है काटन बॉक्स अंडर था बेड अम इस यॉर्स नौ माइट बिलॉंग्स तो प्रीवियस टेनन्त जस्ट लीविट ओवर देर डॉंट वरी हाई मा अहराम से पहुच गई हुं घर में आ चुकी हुं सब कुछ बहुत खुबसूरत है लेकिन मा एक चोटी सी प्रॉब्लम है पहले जो लोग यहां रहते थे ना उनका एक काटन बॉक्स चूट गया है वह छोड़ गया भूल गया कुछ समझ में नहीं आ रहा है इसके अंदर क्या हो सकता है अगर उनकी जरुरत की चीज होई तो मुझे खोल कर देखना चाहिए ना जब तक म नहीं लेती मुझे नीद नहीं आएगी यह लड़की का है यह लड़की का है काफी अच्छा कलर है सुन्दर है लेकिन यह है कौन हो नाम है कोमल वैसे इस का नाम इसकी शकल से मैच करता है कोमल गोमल अरे इस लाल रंग की टाइरी में क्या हो सकता है यह खुलती कैसे है यह डाइरी कोमल की है परसनल है तब तो इसे ज़रूर पढ़ना जाए है मैं पढ़ने जा रही हूं माप कर देना काफी परसनल चीजे होंगी बाबा अखिर मेरी म्यूजिक की पढ़ाई की खातिर मुझे यॉरप भेजने को मान गए यॉरप मुझे बहुत पसंद है खासकर फोर्थ आविन्यू का अपना रूम 594 और यहां की हर एक चीज़ बैलकोनी से बहुत ही खुबसूरत नसारा दिखाई देता है सची तो फिर मैं भी देखती हूँ वाँ ओ माई गाड आसम इंट्रेस्टिंग मुझे और पढ़ना चाहिए मैंने आते ही ममी को फोन किया बेटा तुम अच्छे से पहुंच गई ना हाँ ममी बेटा देखू बाजार से सबज्या खरीद कर अपना घर पर ही बनाना वहां तो सब नौन्वेज ही मिलता होगा वो पीजा बरगर कोल्ड रेंग वाइलन तो ठीक है ना तुने उसे ने बजाया और मैंने भी अब तो मुसे बजा कर ताम कपाऊगी इंगलेंड की महरानी का दिया हूँ तुम नहीं जानती मेरी सुहाग रात से लेकर तुम्हारी डिलिवरी होने तक रात दिन वाइलन ही बजाते रहे मेरी बात मानो बेटा तुम एक नया इंस्रुमेंट आज मेरी कॉलेज का पहला दिन है पापा का वाइलन हाथ में लिए मैं दिल में हजारों अर्मान लेकर कॉलेज आई लेकिन वहां मेरी मुलाकात एक बहुत ही दिल्चस्प लड़के से हुई फेज की वहां में घजा勝े बंट बाता नैजलन का एक बाता नहां में द комментbly में लेवे थी आख ये जिए ईएटाद। आख ये उन पाता एक अ अलेकिन झाल झाल अढ अँ़गी एफ पॉबग सिवाद के बडिया एंड है कि सब्सक्राइब के का इप अभारा है हुआ ये! हुआ तेक है उसने मेरा खांदानी वाइलन तोड़ दिया अब मैं क्या करूँ पापा को ये बात मैं कैसे बताऊंगी नहीं इन लड़कों को दिमाग ही नहीं होता अच्छानक कुछ ऐसा कर देते हैं जिसकी उमीद ही नहीं होती लड़कियों की इमोशन्स को जरा भी नहीं समझते हैं ये लोग इन्हें तो अपनी जिन्दीगी से आउट ही रखना चाहिए इरिटेट करके रख देते हैं कि अच्छा लड़का हुआ या बुरा कि अच्छा लड़का हुआ या बुरा कि अच्छा लड़का हुआ धाल болगॉ कि अच्छा झीजवे तो फेंगदे कर्छा साथ कि अच्छा लड़का हुआ ये हो कि अच्छा ये इन्हें थाल अझाङ होई तुम असापार्टमेंट में नई लडगी ओना हाथो कि नाम क्या है कांग a संजु जानती हो इसने मुझे उस अपार्टमेंट में आते हुए कब देख लिया यानि यह हर उस इंसान पर नज़ा जो अपार्टमेंट में आता है इसकी हरकतें देखके तो मुझे यकीन है कि इसने उस लड़की के साथ कुछ बुराई किया होगा वह स्मार्ट लग रहा है कि डाइरी को आगे पढ़ती हूं तब पता चलेगा जाओ आगाए जाओ रहा है Excuse me? Yes? Oh, new admission, Miss Komal Sharma from India I want to meet Mr. Brahma Which Brahma? Violent Brahma Violent Brahma? Oof! Go inside, he's playing Stop! Granddaughter of Rajvallav Sharma Daughter of Kishorvallav Sharma Surashree Komal Sharma Mujji haashirvati ji ji Guruji एक मिनिट ऐसे ही जरह होल्ड पर रहे न Look, all you western people should learn this 10 साल से मुझे बस इसी बात का तो इंतिजार था और गुरू के पैरों को छुना ये लोग अपना अपमान समस्ते और ये पागल अड़की इसने तो मेरे खिलाब शिकायट कर दी आज मेरी वज़े से वाइलिन कोर्स को शास्त्री संगित में जगह मिल चुकी है तुम्हारा वो खांदानी वाइलिन देखने के लिए मेरी आखे तरस गई है मुझे उसका दीदार कराओ मैं उसे चूना चाहता हूँ उसे महसूस करना चाहता हूँ गुरुजी वो वाइलिन अब नहीं रहा क्यों क्या हुआ उसको टूट गया गिर गया था नहीं वो किसी ने तोड़ दिया तोड़ दिया किसी ने गलत राग की तरह इस बात का भी पता तुम्हारे पिता को चल जाएगा ये सुनने के बाद उनका मन भी तूट जाएगा सही का गुरुजी अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये वाइलिन संजु ने तुड़ा है ना संजु कौन वही संजु जिसके कात जैसे बाल थोड़ा जमीन के उपर थोड़ा जमीन के नीचे जो सब कुछ मिट्ली में मिला देता है जो दिखता लंबा चोड़ा है लेकिन दिमाग खाली है वही है ना हाँ खुरुजी बिलकुल ऐसा ही था मुझे पता था वो और उसकी अजीब गैंग अगर मुझे उपर वाले का डारेक्ट कॉंटक्ट नंबर मिल जाए तो मैं उनसे यह सवाल पूछूंगा कि उस बेसुरे को धरती पर क्यों भेजा वह संगीत के नाम पर एक कलंक है उसका वह जो बैंड है ना वह म्यूजिक का बैंड बाजा बारात निकाल झाल तुम्ध隨ज़ करесс आकार Avatar पॉम्ध ओर पॉम्ध का प उल क्या है, आल्येस्टरप इस ताही हुर। द्राइव में पड़र्ट से आई पर अफिंद्दिया से आई है ओव पूंगा यह और कोणी नहीं है ऐसा कुछ नहीं है मैं बोल सकती हूं ओबोल सकती हो गूंगी नहीं हो तो माइन क्यों कर रही थी कजगंडे में आपने जो वाइलन नहीं तोड़ा था उस गुंडे के मैंने कौनसा वाइलिन मारा था कल उस गोरे बदमाश से जगड़ते वक्त तुमने उसके सर पर जोर से मारा था ना तब तुमने एक लकडी की तूटने की आवाज सुनी थी ना वो चीज मेरी थी और वो कोई लकडी नहीं मेरा खांदानी वाइलिन था ओ अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें नया वाइलिन दे सकता हूं तैंक्स यो वेलकम वैसे चितना सुना था आप उतने बुरे नहीं है और आप लोगों की भी चितनी बुराई सुनी वैसे हमारे मारे में बुरा बला किसमें कहा मेरे गुरु जी ने यह महापुरुष कौन है म वाइलिन ब्रम्हा ने तुमसे यह कहा अब समझा और तुम्हारा क्या नाम है कोमल कोमल यहां कैसे आना हुआ तुम्हारा म्यूसिक सीखने के लिए वह वाइलिन की टूटी तार तुम्हें सिखाएगा वो बेसुरा देखो मेरे गुरु जी के बारे में ऐसी बातें मत करो चलो मेरा वाइलन दो मैं जरूर देता मगर आब उस खडूस का नाम सुनने के बाद नो चांस मैं तुम्हारी शिकायत अपने गुरूजी से करूँगी अच्छा मैं अपने गुरूजी से शिकायत करूँगी ए तुम मेरी दुश्मन हो ये तुम क्या कह रहे हो एक बात कहूं यूनिवर्सिटी की टेरेस्ट पर चड़ जाओ और वहां से चिलाओ वाइलिन प्रमा एक नंबर का फ्रोड है उसे म्यूसिक एम भी नहीं आता ऐसा करोगी ना पांच वाइलिन लाकर दूँगा और अगर मैं दीरे से कहूंगी तो एक वाइलिन तो दोगे ना लेकिन उसके कान में कहना पड़ेगा कोई और रास्ता नहीं है है ना यहां से चुप-चाप निकल जाओ मैं तीन किनने वाला हूं तब तक नहीं गई तो काम से गई वान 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 टू त्री ते यह सर पर यह गिटार फो हाई हाई है यहां कैसे मैं यहां गिटार बजाता हूं लेकिन तुम्हारा बैंड कहां है कौन सा बैंड तुम्हारी गैंग यार मेरी यह गैंग है यह तुम कैसे जानती हो साइकॉलोजी की स्टुडेंट हूं मैं दो मिनिट किसी को भी स्कैन करने के बाद उनका बायो डेटा मेरे दिमाग में छप जाता है तुम तो वाके डेंजर हो यार सारी साइकॉलोजी स्टुडेंट ऐसे होते हैं सब में यह टैलेंट नहीं होता वो क्या है ना मैं God Gifted हूं अच्छा मेरे बारे में क्या जानती हो बताओ मैं वो बदा सकती हूँ जो तो मैं भी नहीं बता होगा लेकिन मैं क्यूं बताओं मैं भी कितनी पागल हूं इतनी जल्दबाजी करती उचे डाइरी पूरी पढ़ने चाहिए थे वह कांग्षा तो कब बढ़ी होगी अब चुपचा बैठके डाइरी बढ़ करें खील से मेरे श्राइब को देखें के कांपने के जगह उसका प्रम्हा पंडित ब्रम्हा के स्टूड का तुमने ही अफमान किया है थे अष्टे औंधैंट वह चुपचा अवाज में बात नहीं करने जांते हो किससे बात कर रहे हो साथ-चाथ-पंडित ब्रम्हा तुमारे सामने ख़डा है मेरे आगे यह गिटार ड्रम्स यह कीबोड पानी का भटे दूद की चार है यह सब चीजे कानों की दुश्मन है हमें बताने वाला तू कौन है बे तू मेरी बात कर रहे हो साथ समुंदर पार करके अंग्रेजों के बीच में मैंने शास्त्रिय संगीत की जोद को जलाया राश्ते में कितने तूफान आये कितनी आंधिया चली लेकि मैंने जोद को बुछर नहीं दिया और तुम पुछ रहे हो कि मैं कौन हूँ मैं अपना वालिन बजा के उनको यहां रुकने पर मजबूर किया मेरी मत मारी गई थी कि मैं तुम्हारे पास आया आदमी है फटा स्पीकर कितनी ओवर एक्टिंग करता है मुझे तो डाउट है तुझे म्यूजिक आता भी है या नहीं मुझे म्यूजिक नहीं आता मैं संगित समराथ हूँ आयम म्यूजिक म्यूजिक आयम अचा ठीक है आज हम दोनों में मुकाबला हो ही जा हां हो जाए जूद का दूद और पानी का पानी तुम आरा फालिन और मेरा किटार किसमें ज्याबा दम है तुम भी पानलो पिड़ी इखेद्धं तया श्री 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 रंगरंगरंगा चारुलवारी सिंगल नादसंकेट्थन आधितालं पोनकुम्भरागं सेबर श्री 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 श् सबस्के कि उम झारा र मैं पकी ताने गठाल करो प्रोंट कर रो इस ते हैं जागे सबस्सा जागे महाप्रभू, हमसे गल्यों होगी, आप जीते हम्हारे, माप कर दीजे. तुझे माप करतू, मैं हिमालय का जर्ना, और तु गल्यों में बहता हुआ नाला, तु मुझे भटा हुआ डोल बोल रहा था न, अब बोलती क्यों बंद होगी, बोलना, कहा मैं संगीत समराथ और तु खटमल वाली खाट, चल निकल, भूल हो गई गुरूजी, आम एक्स्ट मैंने तुम्हें इतना परिशान किया, इसलिए सौरी, पर तुमने मुझे परिशान किया, इसलिए, थैंक्स क्या मतलब? क्या तुम जनम से इतनी क्यूट हो, क्यूटनेस में प्रोब्लम नहीं है, पर मुझे से यहां मिलने क्यों आ गई? इसकी तो यह लड़का कोई मामूली चीज नहीं है, ऐसी बाते सुनके तो कोई भी लड़की इंप्रेस हो जाएगी, यह उनमें से है, जिसे उंगली दो तो हाथ ही पकड़ ले तुम्हारी आखे पहली बार देखी थी ना, तभी पागल हो गया था यह तो हदी हो गई, यह तो नहाध होकर कोई मल के पीछे पड़ गया संजू की बाते याद आ रही है, उससे मिलने का मन कर रहा है, दिल कर रहा है बस हर वक्त, हर पल उसी के साथ रहूं कोबल किया गलत तुर लगा रही हो, शरीर तो यहाए ने कि ध्यान का है नहीं अजयान ध्यान तु मेरा सही जी जगे पर है मेरा ध्यान गिटार पर ही लगा हुआ है मुझे गिटार सीखना है गुरुजी गिटार सीखना है गुरुजी बात करती है पवित्र वाइलिन को छोड़कर आप वित्र गिटार सीखना चाहती है वाइलिन के अलावा किसी और यंत्र के बारे में सोचना भी पाप है तुम शर्मा खांदान की बेटी हो जिन्होंने पर बैठने के लिए बोले तो मत बैठना अगर बैठी ना तो अगर बैठी ना तो इंडियन बैंक से हम यहां आपके मुल्क में करोडों और वो रुपए जमा करेंगे लगबग करोडों अमेरिकन टॉलर्स आपके बैंक में ट्रांसफर किया जाएगा इतनी बड़ी रकम ट्रांसफर करने के लिए इंडियन एंबसी और आपकी एंबसी ज़रूरी डॉक्युमेंट्स की डिमांड करेंगी हमने अपने देश में सेटिंग कर लिए आपका दाम बताई अलगुनाज मिलिने इसे डिपिस इंडिये सिगनिफिका कू अलगुनाज मिलिने ओशे डोलार्स अमेरिकानह से बंसेफ ट्रांसफरंद्ध बाइए असोभांको पर आवारों निसीजितियां लो ओर ज्धिर से इंडियाश जिए अंभाइड़ुमेंड्सिए इंडिया सु बैठो मेरे गुरुची ने मना किया है चुपचा बैठ जा गुरुची को मत बता ना वैसे मुझे लेखा जा रहे हो बताओ ना वह वहीं लैया भाई क्या बोल रहा है राजी हो रहा हूा मैंने इंडिया सो यहां पैसा लाने में ऐडी छोटी का दो लगा दिया तेरी कंट्री का क्या भिकड़ेगा मिल्रींस ओडॉलर्स हखे हुआ तेरी बैंक में मैंने सिर्फ एक अकाउंट के लिए ही तो रिक्वेस्ट की है क्या बिगड़ेगा तेरा बोलू ना चुप-चुप बैठी रहो पर तुम बता क्यों नहीं रहे हो मैं कितनी देर से पूछ रही हूं तो बताओ तो उत्रो क्या कहा ना उत्रो मुझे इस तरह उतार क्यों दिया कितने सवाल करती हो तुम कहां जाना है कैसे जाना है पक्या मैं मुझे पसंद नहीं पांच मिनिट में वापस आ गया तो ठीक है वरना इसकी इसे और इसकी बाइक को भास्म कर दूंगी हम् एज जा के उस लड़की को लेगिया प्रिंगा चुमी और ना बन उसको बैठो हेलो हेलो हाई तुम इस वक्त अकेले हो हां हूं तो क्या कर रहे हो लाच खोल रहा हूं कहां का लाच तुम्हारे खिडकी का है हाँ हाई यह क्या संजु तुम चोरों की तरह मेरे घर में और अपनी शेर्ट के उतार रहा हो है और कृट्डख़ मेरे को आ रहे हो तुम मेरे कास्ट के तो हो ना है तुम ब्रह्मिन तो हो ना। बैपनिस पापनिस क्या होता है। जैपनिस तो सुना था। There were converted things, 거기 were converted कुमल, I love you. प्रीज सन्जू, कुछ करना मत. वह, मैं क्या बोल रहा हूं और तुम क्या कह रही हो? मैंने I love you कहा. अगर मैंने हां कहा तो तुम मेरे साथ कुछ करोगे तो नहीं, न? अगर मैंने कुछ नहीं किया तो तुम्हें बुरा लगेगा, न? तुम्हें तो मुझसे कुछ ज्यादा ही उम्मीद है कोमल संजू एक किस देदो ना एक किस से तुम्हारा मन नहीं भरेगा क्या कहा एक किस से तुम्हारा मन नहीं भरेगा तो मन भरने तक किस करूँ ना नहीं तुम उसके बाद कुछ और भी करना तो मैं भी चाहता हूं साइलन्स प्लीज संजू वही कम्रा वही जगा वही विस्थर उन बातों का असर अब मुझ पर भी होने लगा है अगर मैं डाईरी पढ़ती रही तो कहीं मैं भी कोमल न बन जाहूं कुमल पिगल सकती है पर मैं नहीं मैं तो साइकोलोजी स्टुडेंट हूं कि अजय को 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 अज मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जानती हूँ कम्प्लीटली क्या जान दिया यही कि तुम्हें मुझ जैसी खुबसूरत लड़कियों को बाइक पर लिफ्ट देने का बहुत शौक है बाहर से जितने शरीफ देखते हो अंदर से उतने ही बदमाश हो हाँ या ना सही है जान दी थी तुम्हें तो देखकर ही पता चलता है कि तुम रात को पाइप पर चड़के लड़कियों के कमरे में जाते होगे तुम्हें यह सब किसने बताया बताएगा कौन तुम्हारे चेहरे पर लिखा है साइकोलोजी कोई मजाक नहीं है यह एक साइन्स है अब तो तुमसे डर लगने लगा है यह सब किसी से मत कहना प्लीज कीप इट सीक्रेट हम आल ड्रॉप यू कुझ करूछए देटोाँ कर दूम्हारी टूमारी टूम्हारी अओम। प्रॉप नहीं है था हुआए खुम्हारी लगने अगने ऴूम्हारी हर्चिस अग्यू तार्योंगए भी तो में। में। अग्यू संचु एक आर्मी की तरह है किया नाम है आपका कोमल कहां से हो तुम इंडिया से तुम जो भी देखती हो उसे शूट करती हो कि इतने संदर हो किसीने किडणाप कर लिया तो उसवात लगा जैसे मेरी आर्मी है संजु कि यूँ। क्यू थूएष यू अरे कौन हो तुम लोग कौन हो तुम सब और चाहते क्या हो क्याओ क्या हो हाँ कौन थे लोग तुम्हें किड्नाप करने की कोशिश क्यों कर रहे थे मुझे नहीं मालूम थे हुआ हुआ है कि फेर किरें मुझें कैसे पढ़ा संजू मुझे पर क्यों चिला रहे हो तो अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मैं जीदे की मर जाता एक स्मार्ट लफंगा हैंसम बदमाश यह कहा सुना उसी डाइरी से जो मुझे मेरे रूम में मिली थी मैंने इस डाइरी को यही टाइटल दिया है उन लोगों को कहीं देखा तुमने लड़की तो अब तक नहीं देखी मुझे मगर वो लड़का मुझे हर रोज कहीं नहीं द कि मैं उसकी पर्सनल बातें इस डाइरी में पढ़ती हूं तो पुरी की पुरी डाइरी एक साथ क्यों नहीं पढ़ लेती हो नहीं माम इंतजार में जो मज़ा है वो दीतारे यार में कहां बदमाश कहीं की आराम से बैठी हो ना यह पकड़ो होल्ड गिटार गिटार लड़कियों के लिए बनाया गया था यह जो इसका कर्व है ना बिल्कुल तुम्हारी तरह है कम से न सीना की तरह पहले गिटार को प्यार से अपने पास लाओ अपनी उंगलियां स्ट्रिंग्स पर रखो यह पिक बेकार है बस उंगलियों से फील करो स्ट्रिंग्स को टच करो जस्ट फील एट संचु का मुझे गिटार सिखाना मैं कभी नहीं बूल सकती वो एहसास वो पल उसमें कुछ अलगी बात थी उसके उपर तुम और तुम पर गिटार यह क्या कर रही हो गुरुजी वो तुम उसकी गिटार पकड़ रही हो और वो तुम्हें अपनी पकड़ में ले रहा है क्या यह गालत है गुरुजी तुम मेरी प्रमहस्त्र थी लेकिन आप तो अस्त्र वस्त्र सब बिखर गए क्या करना योरोप आई थी और यहां पे कर क्या रही हो इस बेशरम के साथ अगर थोड़ी देर आ रुकी तो शास्तिरे संगे तो खतम हो गई और मैं चला जागा अ तो अरे प्रैंग किसने पाली क्या चीखरे कर दिये इज़त कभाजी पला कर दिया लूट गया मैं तेरे चकर में मेरा मुझाला हो गया खंबे जैसे खड़ी है तुल गुरुजी वालियूम लावड हो रहा है वालियूम ज्यादा लग रहा है तुझे गिटार बजाने बा तू होगा कोई ब्रह्मा वम्मा मैं हूँ संजू संजू चोहान हर दो कोड़ी का गुंड़ा अपने आपको तीसमार खाही समझता है और भी दिखाता हूं तुझे यही रहना कहीं जोड़ा हमस्क्या हलो शर्मा जी आपको मेरी बात सुनके शर्मा जाएगी ऐसा क्या हो ग तूट गया किसने तब और किसने अवारा संजू ने कौन है यह संजू उसका बैग्राउंड क्या है बैक्राउंड वो किटार बजाता है और हम लोग वाइलीं सब् हुस्टित्गे टेराने कि कोशिश कर रहा है शास्त्रिय संग्टी डेंजर जोन में है कोमल को भी समालना मुश्किल हो गया है उसे भी अपने बास बिला लो जानती हो तुम्हारी बेटी की भी टूनिंग बिगड़ गई है उस बुड़े ने शादी नहीं की इसलिए फ्रस्ट्रेशन में पूरे का दिमाग सथ्या गया है उसकी बात अपर ध्यान क्यों दे रहे हो भावी जी मेरा हाल पोछ रही है ना तुम्हारी भावी को सिर्फ अपनी बेटी की ही चिंता है काहे की परवा भूल गए उसने क्या किया था खुद तो वालिन लेकर चोरों की तरह घर छोड़कर यूरो भाग गया था अरब बढ़ाया हमें हमारी बेटी के बारे में उसे बात करो और मेरा पिछे छोड़ दो लो बात करो कौन है वो लड़का संजुना बहुत अच्छा लड़का है मा अगर इतना अच्छा है तो उसे हाथ से क्यों जाने देना अच्छा बताओ वह करता क्या है वह बहुत ही फेमस गिटार प्लेयर है असल में वह लुट्च से बात कीजिए तो क्या पड़ोसी जाएंगे नहीं जाओगे नहीं जाओगे देखा आपने पती जब पुराना हो जाता है तो पत्नी के हाथ का वाएगा क्या हुआ फिर वाएलिन बचाना शिरू किया आओ नई संजू अरे आओ ना ना संजू फ्लीज डरती क्यों आपने तो कहा था वह दिखाई देंगे कोई नहीं दिखाई दे रहा है हम भी दिखाई देंगे संजू अलगास की विज़े से पापा कभी नहीं मानेंगे हाई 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 एवरीबड़ी हाई कोमल मैं संजू का पापा यह संजू की मम्मी सुमर है नमस्ते देखे तो सही नट हैंसम बॉइस माइसान संजू नमस्ते अंकल क्या यह वही है जिसने हमारे वाइलन के टुकड़े टुकड़े कर दिये थे आपने ला कुछ भी बोलते र लगा कर भुजे जरा पदमिर्श्री दिल वादिजे परी सारी चाहें पुरी हो जाए अरे भाई साब पदमिर्श्री मिलना इतना असान कम नहीं है सुने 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 मैं पूरी कोशिश करूँगा समझो हो गया यह हुई नबाद चलो मिला लो हाथ परसों सुबह नौ बजे मम्मी पापा और बाकी सब आ रहे हैं शादी में सिर्फ चार दिन बजे हैं शौपिंग की सारी टेंशन संजू सम्हाल रहा है हे भगवान सब कुछ बस इसी तरह चलता रहे और तभी फून की घंटी बजी हां आगी के सारे पेज खाले आखिर उसके बाद क्या हुआ उनकी शादी हुई या तो फिर हुआ क्या संजू कोमल कहा है तुम कोमल के बारे में कैसे जानती हो मैं उसी जगह रहती हूं जहां पहली कोमल रहती थी मुझे वहां उसकी डायरी मिली मैं जब से आई हूं तब से तुम दोनों की लव स्टोरी के बारे में पढ़ती आ रहे हूं लेकिन वो कहानी अधूरी रह गई है उसके बाद क्या हुआ कोमल कहा है कहीं तुम दोनों अलग क्या कोमल को कुछ हो गया है क्यों अलुओ क्यों वहां इस था इस कॉम हो यस तुक्र स्टोर स्टेफन फ्यूल्टन होस्पितल मिससांजू है अब था अचिदेट और कि अंधिन से थीडिस कंदिशन प्लेश कम बाद को छमाँ! ाई Welli सनुुू, सनु वपनभी! aई लो सनुु कर संुू डो कर सकते हैं सनुू झाँ सक खु !!!! noise it कि अखिए देखो केमरा कहा रखा हुआ है मिल गया भाई उसे पुछो के वीडियो किस-किस को भेजा है किस-किस को भेजा यह वीडियो कैसे शूट हुआ मुझे नहीं पता तुछे नहीं पता बोल किसे भेजा वह साली नौटंकी करती उसको तो फटके मार के पूछ मुझे कुछे हुआ वह पॉच गैसे औरे तारे औरे में लगाना 1 औरे बाँ सुट औरे बाँ स्थों लाँ औरे पाँना लोगा गाँ तामाुझजजबث व कि अड़ औरे में से जरे लूटबगा लाँन कि अですね यह पेडियो और किसको भेजा हूँ सेच्य। कर दो वजिए पाश अच्छ वाट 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 अईघ साय जय जय exhibits साय जयर कुष जय है जय है चौन आईए एउन एपार क्टम उखार के भी जिए पार साब, प्याहिस ऑना, प्याहिए एए हैं झौन आईए, प्याहिस ऑना, आईए और बंपर इंडर ऑना कर दो एताओ प्रूबंवां कि अटेंदैं मुछ रप कि अ 어우 झाल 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 यह आपक पुश्ज है। बंशे! बंशे! हाए! हाह! आपस। झाल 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 उनकी कहानी के बारे में जानकर वाकई बहुत दुख हो रहा है संजु ने कोमल को खो दिया मैं समझ सकती हूँ कि उसके दिल पे क्या गुसर रही होगी मुझसे उसकी तनहाई देखी नहीं जाती मेरे उसके करीब जाने से उसकी खुशियां लौट सकती है मुझे उसके करीब जाना ही होगा साथ सूर संगीत के आठवा मेरा हुनर सुर लगाओ कैसे गाने लगिवानर चरण प्रानाम बता अपना नाम मैं हूँ पगला स्वामी पगलापूर से आया हूँ गेट अब देखते तो अफ्रीका से आये हो लगते हो दिखावे पर मत जाओ अपने अकल लगाओ काम बोलो मैं बावला अनाडी आप संगीत के महन खिलाडी रेकिस्तान में बर्फ के गोले और बरसात हो सकती है आपका संगीत कुछ ऐसा है मेरा संगी सुनकर तो एक बार कब्र में गड़ा हुआ मुर्दा में डांस करता हुआ बाहर निकला था यह किस्ता आपके फेसबुक पर देखा था इसलिए फेस टू फेस अपना इलाज करवाना आया हूं कौन सा रोग है पगलापूर में सारे मुझे पगला स्वामी पगल लगते नहीं हो थैंक्स गुरु कंठेश्वर एडवांस में आपको गुरु दक्षणा देना चाहता हूं जल्दी क्या है पहले विद्धा तो प्राप कर लो नहीं अभी बड़ी जोश्वर्दक गुरु दक्षणा है कंठी लाए होगे चलो दिखाओ हाँ कमान ये सर आपके दक्षणा इसका कंठ भी बड़ा सुरीला है ये गुरु दक्षणा है इसके साथो सुर बड़े परफेक्ट है लगा के देखिए खुश हो जाएंगे इसका कंठ जल्दी ठकता भी ने ट्राइगी जिए इसे सिखाओंगा तो अपने सुर भूल बारे में सोचता है देश की भलाय के बारे में कोई एक बार भी नहीं सोचता चेंगा अगर यह केस सॉल्ब नहीं हुआ तो मैं रिजाइन कर दूंगा माम मैंने आपको वो लव स्टोरी बताई थी ना उस कोमल को किसी ने जान से मार दिया एक बात बताओ उस लड़के की हा बताया क्या हुआ सब ठीक तो है ना अकांशा ने जो लव स्टोरी के बारे में बताया था उस लड़की को किसी ने मार दिया आकांशा भी बहुत दुखी एक मिनिट मुझे दो बेटा तुमने जो बताया वो कहानी है के सचाई है नहीं डादी जो बताया वो हकीकत है देखो बेटा अक्सर वो नहीं होता जो हम चाहते हैं इसी का नाम तो जिंदगी है जिंदगी में हमारी मर्जी से कुछ नहीं होता हम तो बस एक कटपुत लिए बेटा और तुम तो स लाज भी फटाफट कर दीजिए सुष्वागटम आज़ा है यह दर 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 गुरू कंटेश्वर बोलो चले पागलपन और साइकोपन में क्या फर्क है पागलपन शुरुआती लेवल है जैसे तुम्हारा साइको होना लास्ट मेरे पास तो नहीं है तुम अश्वरुधारा क्यों बाह रहे हो यहां विदेश में सारे मुझे साइको बुलाते हैं साइको यह तुम्हें मुझे पहले बताना जीए था आप आखो तो नहीं बैठा मुझे गलत मत समझना कल तो तुमने कहा था कि तुम्हें सब पगला म्यूजिक से इलाज नहीं हुआ तो कुछ और सोचता हूँ अहां पहले में तेरी ट्रिमिंग करूंगा फिर तलपती मशली पे नमक मिर्च लगाऊंगा और फिर खोलते तेल में तलका लगाऊंगा नहीं साथ सुरों की कसम तुम पगले नहीं हो साइको हो पूरे हटे ले तो आप तेरी खोपड़ी में बाद बूसी ना तो चल फिर मेरा इलाज कर सुरह टेले साइको सुर की विद्ध्या मैंने प्राप्ट नहीं की मेरी खोपड़ी बक्ष दे विद्ध्या प्राप्ट नहीं की तो एकदम सच्चा बंदा लगता है मैं वापस पगलापूर आपने पहले क्यों नहीं बताया मैंने उसे कहा हर्मोनियम सिखो उसने कहा प्यानों सिखाओ बात नहीं जबी तो भाग गई तुने मेरी आइटम घुमा दी मैंने उससे यहां के नाइट बार से भगाया था पुलिस पीछे पड़ी थीजले यहां चुपाया लेकिन तुने यहां सिखोछ खाया था तुने में बेग जिए यहां रोगातों चुमारयी में आइटमों सर्वारी कहा है भी मैंस मुआ जएरे च lighter बागातों प्लाइट तह सकता अ três नहीं अ मत्मुआ सक्रों हु आंट nuts parsing यार तोड़ दें I love you वेट यार शीज प्रपोजिंग क्या कहा तुमने जो तुमने सुना फिर इसे बोलो I love you इसमें हैरान क्या होना अगर किसी को बॉइफ्रेंड के साथ एक बॉडी गार्ड भी मिल जाए तो और क्या चाहिए तुमने सिर्फ उन लोगों को भगाने के लिए I love you कहा ना मुझे जब मौका मिला मैंने उसमें चौका लगा दिया मैं तुम्हें पसंद जो करती हूं डाइरी पढ़ पढ़के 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 तुमसे लगावसा हो गया है मुझ पर तरस खा रही हो मेरे बार मैं ऐसा क्या जानती हो जो तुमने I love you कह दिया है हेलो साइकोलोजी स्टुडेंट हूं साइकोलोजी या तुक्का तुम नहीं समझोगे तुम जरा मेरे साथ साथ में आओ कुछ बात करनी है नहीं जानते हो मैं कौन हूं सेंट्रल मिनिस्टर की बेटी हूं अगर तुम चुप चाप साइड में नहीं चले तो अंजाम क्या होगा देख लेना संजु ऐसा मोगा बार बार नहीं आएगा छोड़ना मात मेरी आखों में जहांक कर देखो फही तो कर रही हूं मैं तुम्हें प्यार करने का ना मुझे कोई शौक है ना तिल्चस्पी तो फिर इतना नजदीक आके क्यों कह रहे हूं ज्यादा एफेक्टिव है संजु की बच्चे तुमने ना कहने की जुरत की सेंट्रल मिनिस्टर की बेटी हूं मैं तुमने वो कहवा सुनी है कि जब लुहा गरम हो तभी आ थोड़ा मारना चाहिए अभी वो टाइम नहीं है तो फिर चलो चिल्ट भीर ही पिलादो क्या वोलती हो है उसके बाद तुम्हारा प्रॉब्लम सौल हो जाएगा मस्त है ना कॉल फियू सर्थ होस दिस मैरी स्थाकर हलो हलो मेरे पास कौन सा रुकड़ा आ गया है देख दो देशों के चक्कर में मैं भी यहां फसा पड़ाओं पिछले दो महिनों से उन रुपों को देखने के लिए तरस गयाओं पहले से इतनी टेंशन है और तो अपनी बीन बजा रहा है जरा सोच के देख उसने अपना मुग खोल दिया तो मुझे धमकाने की कोशिश कर रहा है मगर मच के जबड़ों को बंद करना आता है मुझे हलो छोटा अभी तक कॉमा से बार नहीं आ है डॉक्तर क्या जख मार रहा है डॉक्तर का कहना है कि भाई को कभी भी होश आ सकता है वो होश में नहीं आया तो अर्बो डॉलर हाथ से निकल जाएंगे साला कॉमा में जाने से पहले कम से कम ये तो बता देता कि पैसे कहा छिपा रखें आठ महीने से मालिश करवा करवा के खिज क्या है वॉल वबढ़े ले वीड़ को वॉल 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 करेंगो वॉल वॉल क्या गा मेरे भाई को हॉस्पिटल से किसी ने अगवा करने की कोशिश की हाँ सर कौन है वो पता नहीं सर वो जो भी है ये काम उसने पैसों के लिए किया होगा सर भाई को अगर किसी और हॉस्पिटल में शिफ्ट करेंगो तो अच्छा होगा नो उसे वहीं रहने दो वो दुबारा वहां पर जरूर आएगा और वो भी चलती है कि पूरा मारी साइको पंडित ये जमा कला की देवी मासर सतिवा चाले गुरु घंटाल इससे भी भेजा ठीक नहीं हुआ अब तो तुम गए डेड नाइट केमिस्ट की तरह 24 घंटे से तुम्हें राग सुना रहा है अब तो मुझे तुम पर ही राग और द्वेश आ रहा है साइको सर मैंने कुछ गलत कहा राग मत दे बजा बातरूम तो जाने दो एले कोई अच्छी धुन सुना धुन के चक्कर में थोड़ी और देर हो गई ना तो धुन कही और से बजेगी तु तभी हलका हो पाएगा जभी मेरा साइको पारा नहीं चाहेगा फुरसत में सोचना पड़ता जल्द बाजी में सं से अवे साले सरफिरे तु पुझे सिखागा कलाकार कुछ भी सा सकता लेकिन कलाकार मान नहीं सा सकता आर के बाद में तुछ इस बन कम्रे में कवी नहीं सी जाओंगा मेरे डाडी ने नजाने कितने अमीर से अमीर खांदानों में मेरे लड़के देखे फिर भी हाने ही कहा वाइं तुम लोग खाने पीने में लगियो मेरी तो कोई फिक्र ही नहीं वह संजु अब इतनी अच्छी माल को क्यों सता रहा है तू ओय माल का बतलब अरे यार इतनी संजु ना अच्छी लड़की वो क्यों सता रहा है तु संजु क्यों इतना भाव थारा है में इससे चाहता नहीं हूँ लेकिन मैं तो चाहती हूं ना कांग शा यह प्यार नहीं इगो है संजु बाबा वावा क्या डालोग तुम चाहें कितनी भी नफरत करो एंधो तुमे करते रहे और वो मनाती रहेगी सोच ले तेरे सामने कोमल बैठी है लफ लाइखा तम अकांग्शा जाओ जाकर सवार सुट पन कराओ तो मुझ से नहीं होगा क्यों नहीं होगा तो पेक के बाद तुम्हें मुझ में और कोमल में कोई फर्क नहीं लगेगा उससे ज्यादा पी लोगे तो नाम भी यार नहीं रहेंगे फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी ताइम वेस मत करो पीना शुरू करो मैं कितना भी पील जुक्ति रख पर हाथ रख दिया ना चल हो जाए जुक्ति रख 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 जुक्त मैं तो यह सब बस मस्ती के लिए कर रहा हूँ गलत मत समझ बैठना मेरी कोमल जैसी कोई भी नहीं है ऐसा क्या अब अचानक इतनी गर्मी क्यों बढ़ गई संजु यह मत भूलो कि लड़के तो हमेशा लड़के ही होते हैं मैं तुम्हें पसंद हूं अब आए ना लाइन पे लेफ़ ड्रिंक्स कासा शुडू हो गया है क्या तुम मुझे रूम तक छोड़ दोगे मुझे अकेले डर लगता है इतना भी नहीं करोगे तुम्हारा उस रूम से रिष्टा भी तो है मुझे प्यार हो गया है उसके बिना जीना मुश्किल ही नहीं नामुम्किन है धीरे धीरे उसने मेरे दिल में जगा बना ली है अब मैं उससे अपने प्यार की किरफ्त में ले लूँगी कॉमल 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 लगा रखा है आकांग्षा कहो आकांग्षा अगर मेरे मम्मी डाडी को पता चला कि तुम रात को यहां आये हो तो मेरी जान चली जाएगी मम्मी डाडी मैं आपको कल ही फोन करूंगी कि मम्मी तुम यहां क्या कर रहो हूं आ रोख्यूयु रही हो तुम रहे हो यह क्या शूर्ड क्यूबड़ी है तुम्मारी अब अंजान-बन्ले की कुश्श मत करो रात को इतनी पीली थी के जबरदस्ती मेरे कमरे में चले आए नशे में मेरे साथ क्या क्या किया पता है तो मैं लुट गई बरबाद हो गई तुम्हारी वज़ों से मेरा फायदा उठाया नो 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 अब ज्यादा नोटंकी मत करो दुनिया को क्या मूँ दिखाऊंगी अकांग्शा मुझे मुझे वाकर याद नहीं कल रात पीने के बाद मैंने क्या किया मैंने तुम्हें कोमल समझा इसलिए ऐसा हुआ कल रात मेरे हाथों जो गलती हो गई ना उसे सुधारता हूं देखो आप हम वही गलती दोर आएंगे लेकिन इस बार तुम्हारी मर्जी से तो चलो मैं शुरू करूं रात को जो अंजाने में हुआ वही अब जान बूच कर गरेंगे चलो अकांशा गबराती क्यों हो अब तो हम दोना एक्स्पिरियंस भी है ना कुछ नहीं हुआ मैं तुमारे हाथ जोड़ती हुआ कल रात कुछ नहीं हुआ जानता था लड़किया नहीं सुद्रेंगी मेरी इज़त लूट ली मुझे कही का नहीं छोड़ा इमोशनल ब्लैक मेल करके लड़कों से कितनी बाते मनवाओगी कभी किसी लड़के ने कहा है हाई मेरी इज़त अब मैं क्या करूंगा इस सब नौटंकी से मैं अच्छी तर तु तुम्हें कान के नीचे फुल पैंड पैनो ठंड लग जाएगी परम गुरू कैसा लगा ना विद्ध्याले तुम मुझे किस पाप के सज़ा देने यहां लाए हो साइको मबु यहां बीच में खाचा है वहां से नीचे गीरा तो लोचा है वह अच्छा बिल्कुल डर लग रहा है और क्या आगे जीत है अगर आज ठीक ना हुआ तो घुसा दूंगा कोशिश करता हूं कि गोबैक गोबैक साइमन अहां मैंने गोबैक कहा जम करने को नहीं का तुम्हें तो पीछे की नहीं जा रहे हो हां शोक लगा दूंगा गोबैक चोटी से गिर जाओंगा तो मेरी माला की एक भी गोटी नह गुरु आचार्य एक रास की बात बताओं बताओं मैं मैं सुर अच्छा लगाते हूं मैं भरत नाट्यम का बहुत बड़ा फैन हूं संगीत के साथ नाच का भी शोक है और आज आप मुझे टू-इन-वन कोचिंग देंगे मैं हां आप नाचो तो नाचते नाचते पहार से अफिसल गयातो थिर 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 नाध विनोदमु नाच्य विलासमु परम सुखमु परमु आभिनाय वेदमु पभकनु वादमु सलुकु परमपदमु साले, साले हटे ले यह यह अब अपने गावालो को अपने नाए आवतार देखाना है कौन हो तुम साइको एक्टिंग अच्छी कर लेगा है अब समझा अरे तुम जैसे पागलों का से नहीं होगा शौक से होगा एलर्ट शीटीवी फुटेश के मताविक वो लड़का इंडियन है वो अब तक जिन्दा तो नहीं है ना नो सर मुझे था बिट आउट है तुम्हें लगा मास पहन लोगे तु पहचानू की नहीं कहां जा रहे थे अकांग्शा मेरा पीछा मत करो पीछा तो मैं नहीं छोड़ूंगी अकांग्शा प्रीज शट्यों माउंथ मैंने अपना नाम बदल लिया है अब मेरा नाम कोमल है अच्छा लगा ना मैं तुमसे बात कर रही हूं और तुम यहां वां देख रहे हो हुआ है अकांग्शा मेरा पीछा मत करना यहीं रुखना पिसर काही है अब है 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 इस दिस दुखाई है है यह थिस बात कर रहे थी तुम चले क्यों गए हम बेकार के सवाल मत करो बेकार की बात है तुम कर रहे हो वो भी मुझे इग्नॉर करके फिलाल में बहुत प्रोब्लेम में हूँ चली जाओ अरे जा का रहे हो मादाम वोट यू दूएंग हथकडियां क्या अरे वह तब हम जो नहीं चाहते अकसर वह हो जाता है और इसी को शायद जिन्दगी कहते हैं तुमने कभी सोचा था कोमल तुम्हें छोड़के चली ज परॉब्लम किसे नहीं है प्रॉब्लम सैंट्र मिनिस्टर की बीटी हो और मेरे डाडी मेरी सगाई किसी और से करवा चुके है चार महीनों के बाद मेरी शादी होने वाली है मैं पागलों की तरह तुम्हारे पीछे पड़ी हूई हूई और तुम हो कि कुछ समझते ही नहीं हो तुम्हारी सगाई हो चुकी है पर किसके साथ एवे कोई है पिर भी तुम मुझसे शादी करोगी पहां करूंगी पर क्यूं कितनी बार कहना पड़ेगा लाव यू संजू हमें हमेशा नदी के बहाव के साथ ही बहना चाहिए इसके खिलाफ पहोगे तो तुम हार जाओगे मैं सीरियस हूं और तुम हस रहे हो सर इस फॉटो हैस कम इन फैक्त यह वाई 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 यह वाई यह वी तक मरा क्यों नहीं हाँ सर फोन हलो डादी मैं आपकी लाडली होना यह भी कोई पूछने की बाद हो बेटा मैं कुछ मांगूंगी तो आप देंगे ना बताओ बेटा क्या चाहिए डाड मुझे संजू चाहिए संजू चाहिए तुम पागल हो गई हो तुम जानती भी हो तुम क्या कह रही हो भूल गई तुम्हारे पापा क्या है इसका अंजाम जानती हो आकांशा डैड ने तो हा कह दिया है कोई हा नहीं कहा जब से तुमसे बात हुई है बस रो रहे हैं चार महीने बाद तुम्हारी शाधी है और अब तुम मना कर रही हो तो क्या किसी से भी शाधी कर लूँ हाँ तुम्हारे हां कहने पर ही इशादी तय हुई थी तो अब मैं मना कर रही हूँ अब अगर तुम्हारे डाडी जीदेजी मर जाएंगे मॉम उस ऒक मैरे डाड की वजये से हां कहा था और अब डाड को मेरा दिल रखने के लिए हां कहना होगा मैं और कुछ नहीं सुनना चाहती तुम कहोगी हमेशा वही होगा हां हमेशा वही होगा और अगर आपने फोर्स किया तो मैं खुद खुशी कर लूँगी सेथिंस्ट स forum कर और कर दो मैं खुद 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 खाथ बचा रे भाल रस टुछ गोसे टेल रही है ऴुछ गोसे बीघ्ट गोसे acă संजू खोर लबहुत है क्या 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 करो मेरी बात का यकीन करो मैने अपनी आंखों से देखां यह क्या क्या रही हो सऱ्चू मैंने उससे देखा है वह लास्ता पार कर रही थी अधिमेरी जंग से उस पर नज़र पड़ी कार्शा कोमल कैसी दिख्ती थी तुम्हें नहीं बता मुझे यकीन है तुमने किसी नो, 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 शौक लगा ना, तुम्हारे मंगेतर ने मुझे यहां भेजा है क्या कहा? मैं तुम्हारे मंगेतर की वज़े से यहां आया हूँ I thought your boss would be here, bad luck! तुम्हारा मेरे मंगेतर से क्या लेना देना है? मैं अपनी जिन्दगी का हर एक बल उसकी मौत का इंतजार कर रहा हूँ तुम बस मेरे खेल का एक महारा हो मैं महारा? तुम साइकोलोजी स्टूडेंट हो मेरे बारे में सब जानती हो तुम्हें तो ये तक नहीं पता कि तुम्हारे रूम में तुम्हें जो डाइरी मिली थी वो भी मेरे खेल के एक चाल देना ताकि तुम मेरे प्यार में बागल हो जाओ तुम्हारे दिलो दिमाग पर छाया रहूं सिर्फ मैं मैं मारे शाइक ऊऑीख में अचिक, मारे रहाएएच। तुम्हारे वरे तुम्हारे तुम्हारे गृच्य पताइब मैं नेयुक्षे छाल का काम तमाम हो गया मेरे बारे में भूल जा तू बस अपने बारे में सोच तू कौन है बे अगर कोमा में पड़े तेरे भाई को होश आ जाये ना तो उससे पूछ ले ना तू जान जाएगा तेरा पाला किसे बढ़ा है तेरी मंगीतर को मुझसे डीप लव हो गया है सुहागराद मनाना चाहती है वो भी शादी से पहले है है संजो शादी के लिए मैं हाँ कर दू ना तो लड़की के साथ साथ पैसो पर भी मेरा हाख होगा कमीना तुमने मुझे इस्तिमाल किया हां किया क्यों कोमल की मौत के बारे में मैंने तुमसे चूट का मैंने ही उसे हॉस्पिटल में अड्मिट किया था हमारे माबाप हमारे शादी के ठेर सारे अर्मान लेकर आये थे कोमल की हालत उनसे देखी नहीं गई कर्मा है ओ माइग गॉड देखा आपने उन गुंडों के बाप की सजा मेरी मासूम बेट ये भुगत रही है शांत हो जाओं मैं लोगों को छोड़ूंगा नहीं मैंने इस्तिर चौधरी को अच्छे से जानता हूं उससे बात करता हूं को जवान सार कुछ गुंडे समुत्र किनारे किसी का मड़र कर रहे थे और मेरी होने वाली बहु कोमल ने उसका वीडियो गलती से उतार लिया अब उन गुंडों ने कोमल पर जान लेवा हमला कर दिया उसे अभी तक जान का खत्रा है आप कुछ कीजी प्लीज हाँ मैं देखता हूं जौन थांक यू सर फोन उठा है शंकर उनके पास वह वीडियो है जिससे हम बरबाद हो जाएंगे जोग करना है करो लेकिन वह सबूत मिटाओ खत्म करो सारे सबूत कि वह बबाब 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 झांकर लो जो चांकर वह जुक टूल को जूल वब लगजा तॉटॉ वब लगजा प्सकुल्ग रपसी, प्सक्रावर, य। रींगर रेकर रेकि य। रुक्जा, औ computer, य। रmb जगिनगर, य। य। भूंगर, य। आइ ! झाल, य। य। हॉ pH, चो हॉ य। को भर१orphisés कि वूखतनाgypt के located फॉaso ऑर वसुद ανतो jurisdictions अब सिर्फ मैं और कोमल जिन्दा हैं और अगर मैं जिन्दा हूँ तो वो भी सिर्फ उसकी वजह से हमारे माबाप के उस कातिल को ढूनने के लिए मैंने जमीन आस्मान एक कर दिये तुम्हारे बाप ने देश के साथ गदारी की उसने कितने अर्बो रुपियों को इंडिया से बाहर भीजवाया ये तुम जान दी तक नहीं हो पैसों की खातिर वो तुम्हारी शादी उस शंकर से करवाएगा यही उसका प्लान है सिर्फ इतना है नहीं पैसों के लिए मैं पूरा देश भी बेज दूँगा अगर तुमने साथ दिया तो अपनी बेटी की शादी भी मैं तुम सही करवाएगा और यही वजह है कि उसने जल्दबाजी में तुम्हारी सगाई भी करवाई थी क्यों आई थी तुम यहां प्यार की वजह से नहीं आकांग्शा सिर्फ पैसों के लिए सही क्या रहाओ ना मैं कि तुम्हारे बापने बिना किसी को बताए चुप चाप तुम्हारी सगाई पैरिस में करवाएगा मैं वहां भी आया था लेकिन वो मुझसे बच गया हर हफते किसी नए देश में जाकर छुपता है मैं चाहता था कि वो मेरे पास आए और इसलिए मैंने तुम्हें टागेट बनाया मेरे पास उसका कोई कॉंटाक नहीं था और उस दिन ट्रेन में मुझे उसके आत्मी से उसका नंबर मिला उससे हमारी फोटोस फैक्स करके मैंने उसकी दुखती रख पर हाथ रख दिया अब तुम्हारा मंगेतर सब छोड़कर तुम्हारे पीछे आएगा लेकिन तुम्हारे लिए नहीं तुम्हारी दौलत के लिए तो कॉमल की डाइरी भी नकली थी? वो डाइरी बिल्कुल सची है उसमें लिखी कहानी भी मेरा और कॉमल का प्यार भी और मेरा पदला भी कॉमल कहा है? पर क्या है है यह है तुम्हारा होने वाला देवर बेचारा सगाई में नहीं आ पाया आज मिलनो हेलो मैडम है से हेलो वेलो से कुछ नहीं होगा वेचारा कोमा में है ना मैं तो इसकी खाता हूँ उडवे तेरी भावी मिलने आईए इसका इलाज करता हूँ कर किया रहे हैं कि पैसे कहा है कि फिर से इलाज करूँ तेरा साप सूंगया क्या पैसे कहा है को और से देख इसे अब मैं आखरी बार पूछ रहा हूं चुप चाप बता दे की पैसे कहां रखें वरना बिना टिकेट सीधा उपर जाएगा मरना है या जीना है नहीं नहीं मैं पता दो मैं पता दो एए इसस संजु चोहान मैं तेरी मंगेतर और तेरे भाई को लेकर जा रहा हूं जहां पैसे रखें चाहते क्या मेरा शिकार सिर्फ तू है जहां मेरी कोल्फरेंड लिया है आजाना तेरे हिम्मत की दाद देता हूं तू और मैं अकेले हैं मैं जो चाहूं तेरे साथ कर सकता हूं क्या कर सकता है तो तेरा खून कर सकता हूं इतना कॉन्फिडेंस है मार क्या हूं कर दो कर दो कर स NI कर दो. कर दो कर दो. अ आईщее कर दो कि अ. कर दो कि अब कि अब कर अब कि अब इंग खिर नार उनी एका घ्सका अब खिर्ण तेख लग उड़ता जार ऑम अब से वारूकर अविंगा है कि अब कर अब खिरीव बदेंगाया और जार खिरोंने अब्लावदा के अब है इसी पल्का तो मुझे पे सपरी से इंतजार था आज इंतजार और तू दोनों खत्म होंगे आसाले मेरे पास बात करने का वक्त नहीं है अब मैं जो भी बात करूँगा वो सिर्फ और सिर्फ तुझे मारने के बात करूँगा आस क्यों रहा है तू तू ने मेरे परिवार के सारे कातलों को मेरे सामने खड़ा कर दिया है आए लाव यो तांक यू शंकर तुम ही थे न वो जिसने मेरे परिवार के हत्या की बताओ तुम में से कौन कौन था आए चोटे जल्दी पता पैसे का है पैसा गया भार में पहले उसे खतम करते हैं सगाई मेरे साथ और रंग रलियां उसके साथ मारना है तो उसे मारो भावी को क्यों मारे हो काहे की भावी यह साली मुझे छोड़के उसके प्यार में बागल हो रही थी मुझे डिस्टरब हो रहा है तुझे तो मैं संचू मार दो ने किसी को भी मत छोड़ना संचू किसी करसे आए झाला है किसी प्याता वावी दो को किसी क्रावी थाला है कि कि अ कि दो इसा किंगा सामार में कि क्ला भूल दो है कैंगок कुछ यह से फ्हूल एक-एक कुमादो अब बता पैसे कहा है चलो एए छोटे एए एए वर इस दमानी जल्देबाता अब कोई बात नहीं होगी आए एए ले बार मुझे जाए पैसे दोग बार मैसे कहा है बार मैसे बार मैसे बार मैसे रोक टेल में वेड दमारी जल्दी बाल मार दूँगा इसे मार दूँगा इसे सुना तुने मैं नहीं बताओंगा मैं नहीं बताओंगा मैं नहीं बताओंगा पैसे कहा है मैं इसको ठोक दालूँगा अच्छा बॉम से डरा रही है मुझे चलेगा हम सब साथ साथ मरेंगे संजू मेरे मरने कागा मत करना जाओ यहां से अजय ऑख यहां से अजय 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 अ अ अ अ अ व जय बव ए जो जोपिते नीजित तॉ प्लिज टो कुशो स्टॉ मुझे कॉई पाशा नीचित प्लिज ए जो प्लिज लागा उपर आजा मैंने तेरी जिन्दगी इसलिए बचाई है क्योंकि मैं खुद तुझे मारना चाहता हूँ चला बदा क्या बात करना चाहता था तु बोलना बे कोल मिनिस्टर को अरेस्ट कर लिया गया है मुझे लगता था येसे मैं साइकालोजी जानती हूं लेकिन यह तो मेरे बिल्कुल पल्ले ही नहीं पड़ा कि तुमने थो लटब उव्ल्लो बना दिया मेरे मेरे लगता पती को मार दिया मेरे दापको इस बेकार की दिलासे का क्या करूं तुम दोनों अब क्या शादी कर लोगे हां तुम दोनों खुशी-खुशी साथ रहोगे लडाई जगड़ा करके अलग-अलग नहीं हो जाओगे यह सब क्यों पूछ रही हो तुम मैंने कई लोगों को देखा है देख लेना तुम्हारी ल नहीं होगी सेकिंड पार्ट बाकी है देखते रहे ना वापस आएगी मतलब अरे आती है तो आने दो मेरे लिए अच्छा है ना दो दो हीरोईन कर दो मीक वाहई चया कर दो है झाल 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 झाल